हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज का हमारा topic है ध्वनि सिद्धांत, जो कि Rpsc 1st grade Hindi subject का topic है। इससे रिलेटेड पिछली बार क्वेश्चन आया था, सत्य निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, इनमें से आया था ध्वनि के प्रधानतः भेद में से आया था अविवक्षित वाच्य ध्वनि और विवक्षित वाच्य ध्वनियों के चार ऑप्शन दे देते, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। तो आज का हमारा topic है ध्वनि सिद्धांत। ध्वनि सिद्धांत का आधार क्या है? व्याकरण का स्फोट सिद्धांत तथा व्यंजना शक्ति ध्वनि सिद्धांत का आधार है। ध्वनि सिद्धांत का आधार व्याकरण का स्फोट सिद्धांत तथा व्यंजना शक्ति है। और ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? आनंदवर्धन जो है वो ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक हैं आनंदवर्धन। ध्वनि सिद्धांत की आधारभूत पुस्तक कौन सी है? ध्वन्यालोक। ध्वन्यालोक पुस्तक जो है ये ध्वनि सिद्धांत की आधारभूत पुस्तक है, जिसके रचनाकार कौन है? आनंदवर्धन। याद रखिएगा, ध्वन्यालोक जो है ये ध्वनि सिद्धांत की आधारभूत पुस्तक है, जिसके रचनाकार हैं आनंदवर्धन। ध्वनिवादी जो है ये रस को व्यंग्य मानते हैं, अतः रस है तो ध्वनि भी है ही। तो ध्वनिवादियों के अनुसार रस ही व्यंग्य है और रस है तो भी ध्वनि भी है। ध्वन्यालोक की जो महत्वपूर्ण टीका लिखी थी अभिनव गुप्त ने, वो कौन से नाम से लिखी थी? ध्वन्यालोक लोचन। ध्वन्यालोक लोचन नाम से अभिनव गुप्त ने ध्वन्यालोक की महत्वपूर्ण टीका लिखी थी। याद रखिएगा, ध्वन्यालोक तो है आनंदवर्धन की पुस्तक जो कि ध्वनि सिद्धांत की आधारभूत पुस्तक है, और ध्वन्यालोक लोचन जो है ये अभिनव गुप्त द्वारा ध्वन्यालोक पर लिखी गई महत्वपूर्ण टीका है। आनंदवर्धन ने काव्य की आत्मा किसे माना है? आनंदवर्धन ने काव्य की आत्मा ध्वनि को माना है। आनंदवर्धन ने काव्य की आत्मा ध्वनि को माना है। जब शब्द और अर्थ अपने अर्थ को या अपने अभिप्राय को गौण करके किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करते हैं, अर्थात व्यंग्य अर्थ को प्रकट करते हैं, तो वहां ध्वनि होती है और वही क्या है? काव्य है। जब शब्द और अर्थ अपने अभिप्राय को गौण करके किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करते हैं, मतलब जो उसका अभिप्राय है उसे तो बिल्कुल छुपा के किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, अर्थात व्यंग अर्थ को प्रकट करते हैं, वही क्या होती है? ध्वनि होती है और वही काव्य है। ध्वनि काव्य जो है वो तीन प्रकार का होता है। ध्वनि काव्य उत्तम काव्य, मध्यम काव्य और अधम काव्य। ध्वनि काव्य के तीन भेद हैं, उत्तम काव्य, मध्यम काव्य और अधम काव्य। उत्तम काव्य में आएगा जहां वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ का उत्कर्ष होता है तथा वो अधिक सुंदर होता है, वहां पर क्या आएगा? उत्तम काव्य। जहां वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ का उत्कर्ष हो और वो अधिक सुंदर हो तो वो उत्तम काव्य कहलाएगा। मध्यम काव्य में आएगा जहां वाच्यार्थ प्रधान होता है तथा व्यंग्यार्थ गौण होता है, इसे गुणीभूत व्यंग्य काव्य भी कहते हैं। उत्तम काव्य का उल्टा मध्यम काव्य है। यहाँ पर वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ प्रधान था, जबकि यहाँ पर मध्यम काव्य में वाच्यार्थ प्रधान है तथा व्यंग्यार्थ क्या है? गौण है। और मध्यम काव्य को गुणीभूत व्यंग्य काव्य भी कहा जाता है। मध्यम काव्य को गुणीभूत व्यंग्य काव्य भी कहा जाता है और ये उत्तम काव्य का उल्टा होता है मध्यम काव्य। फिर आता है अधम काव्य।
इसमें आता है जहां व्यंग्यार्थ का अत्यंत अभाव होता है वहां अधम काव्य होता है, और अधम काव्य को चित्र काव्य भी कहा जाता है। अधिक सुंदर तो होता है उत्तम काव्य। गुणीभूत व्यंग्य काव्य कहते हैं मध्यम काव्य को, और चित्र काव्य कहा जाता है अधम काव्य को। अब आता है ध्वनि के प्रधानतया दो भेद हैं। अभी आपने पढ़ा था ध्वनि काव्य तो था तीन प्रकार का, ध्वनि काव्य तीन प्रकार का है, उत्तम, मध्यम और अधम। और ये कह रहा है ध्वनि, तो ध्वनि के प्रधानतया दो भेद हैं। पहली आती है अविवक्षित वाच्य ध्वनि, जो कि लक्षणामूलक ध्वनि होती है, अविवक्षित वाच्य ध्वनि, और दूसरी आती है विवक्षित वाच्य ध्वनि। पहले इसी इन दोनों में से ही चार ऑप्शन आए थे जिसमें से असत्य कथन छांटना था। तो ध्वनि के प्रधानतया दो भेद हैं, अविवक्षित वाच्य ध्वनि जो कि लक्षणामूलक ध्वनि होती है, और दूसरी है विवक्षित वाच्य ध्वनि जो कि अभिधामूलक ध्वनि होती है। सबसे पहले आती है अविवक्षित वाच्य ध्वनि। अविवक्षित वाच्य ध्वनि जो है ये लक्षणामूलक ध्वनि है, इसमें वाच्यार्थ की विवक्षा या आकांक्षा नहीं होती है, वाच्यार्थ की अपेक्षा इसमें नहीं की जाती, अर्थात अभिधा की अपेक्षा नहीं रहती। वाच्यार्थ जो है वही अभिधा है, तो अविवक्षित वाच्य ध्वनि जो है इसमें वाच्यार्थ की आकांक्षा नहीं रहती, अर्थात अभिधा की अपेक्षा नहीं रहती, लक्षणामूलक ध्वनि है ये। और इस ध्वनि के भी दो भेद हैं, अविवक्षित वाच्य ध्वनि के भी दो भेद हैं। पहला आता है अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि। अविवक्षित वाच्य ध्वनि के दो भेदों में पहला आता है अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि। जब वाच्यार्थ अन्य अर्थ में चला जाए, वाच्यार्थ का अर्थ है अभिधा अन्य अर्थ में चला जाए या संक्रमित हो जाए, तो वहां अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि होती है। और ये कौन सी ध्वनि में होती है? उपादान लक्षणा वाली ध्वनि में अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि होती है। दूसरी आती है अविवक्षित वाच्य ध्वनि का भेद दूसरा अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि, जिसमें वाच्यार्थ अर्थात अभिधा का अत्यंत तिरस्कार किया जाता है, वहां पर अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि होती है। और ये कौन सी ध्वनि में होती है? लक्षण लक्षणा वाली ध्वनि में ये अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि होती है। तो याद रखिएगा अविवक्षित वाच्य ध्वनि लक्षणामूलक ध्वनि है और इसमें वाच्यार्थ अथवा अभिधा की आकांक्षा नहीं होती। और इसके भी दो भेद हैं, अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि, जब वाच्यार्थ अर्थात अभिधा अन्य अर्थ में चली जाए या संक्रमित हो जाए तो वहां पर अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि होती है और ये उपादान लक्षणा वाली ध्वनि में होती है। दूसरी भेद है इसका अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि, जहां पर वाच्यार्थ या अभिधा का अत्यंत तिरस्कार किया जाए वहां पर यह ध्वनि होती है और ये किसमें होती है? लक्षण लक्षणा वाली ध्वनि में होती है। दूसरी आती है विवक्षित वाच्य ध्वनि। दो भेद है ध्वनि के, एक तो है अविवक्षित वाच्य ध्वनि और दूसरा आता है विवक्षित वाच्य ध्वनि, जिसमें वाच्यार्थ विवक्षित होकर अन्य परक या व्यंग्यार्थ का बोधक होता है, वहां पर विवक्षित वाच्य ध्वनि होती है। जहां पर अभिधा अन्य परक या व्यंग्य अर्थ का बोध कराता है वहां पर विवक्षित वाच्य ध्वनि होती है। विवक्षित वाच्य ध्वनि में पहले वाच्यार्थ का ज्ञान होता है, अर्थात पहले अभिधा का ज्ञान होता है, फिर व्यंग्यार्थ की प्रतीति होती है, अर्थात अन्य अर्थ की प्रतीति होती है। यह ध्वनि जो है अविवक्षित वाच्य ध्वनि, ये अभिधा मूलक होती है। याद रखिएगा अविवक्षित तो है लक्षणामूलक और विवक्षित है अभिधा मूलक। और विवक्षित वाच्य ध्वनि के भी दो भेद हैं, असंलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि।
असंलक्ष्य क्रम व्यंग में इसे रस ध्वनि भी कहा जाता है। असंलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि को रस ध्वनि भी कहते हैं। अभिधा से व्यंजना में अर्थ के संक्रमित होने का क्रम लक्षित नहीं होता। अभिधा से व्यंजना में जब अर्थ संक्रमित होता है तो उसका क्रम लक्षित नहीं होता है। यह याद रखेगा, कमल पत्र सूची भेद्य न्याय से अभिधा से व्यंजना में बदलने का आभास नहीं होता है। कमल पत्र सूची भेद्य न्याय से अभिधा से व्यंजना में बदलने का आभास नहीं होता है। फिर आता है दूसरा भेद, संलक्ष्य क्रम व्यंग। इसमें अभिधा से व्यंजना में बदल जाने का क्रम लक्ष्य संलक्ष्य होता है, अर्थात देखा जा सकता है। असंलक्ष्य क्रम व्यंग में तो अभिधा से व्यंजना में बदलने का आभास नहीं हो रहा था और कमल पत्र भेद्य न्याय से अभिधा से व्यंजना में बदलने का आभास नहीं होता है, जबकि संलक्ष्य क्रम व्यंग में अभिधा से व्यंजना में बदल जाने का क्रम लक्षित होता है, अर्थात देखा जा सकता है। और संलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि में वस्तु ध्वनि व अलंकार ध्वनि भी शामिल है। याद रखिएगा, संलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि में वस्तु ध्वनि व अलंकार ध्वनि भी शामिल है। ये आपका topic हो गया कंप्लीट ध्वनि सिद्धांत। अगर आपको पसंद आए तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ताकि ये दूसरे स्टूडेंट तक भी पहुंच पाए। आप लाइक करोगे तभी दूसरे इसे पढ़ पाएंगे और मैं भी ज्यादा से ज्यादा वीडियो बना पाऊंगा। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए topic के साथ। जय हिंद, जय भारत।